नमस्कार, Hindi Sahitya warta में एक बार फिर से आपका स्वागत है दोस्तों। इससे पहले हमने HP LT commission की जो परीक्षा आज के दिन हुई थी उसका जो फर्स्ट पार्ट एक से पचास तक के प्रश्न को डिस्कस कर लिया था। इस वाले पार्ट में हम छप्पन से लेकर के आगे के जो प्रश्न हैं उनको देखने जा रहे हैं। तो पचास से पचपन के जो प्रश्न हैं दोस्तों उनमें थोड़ा बहुत सस्पेंस हो सकता है क्योंकि वो थोड़ा सा समझने वाले प्रश्न थे, इसलिए मैं वो आपको बीच में नहीं ला रहा हूँ। जब मैं पूरा श्योर हो जाऊँगा तो उस वाली वीडियो में वो आपको बता दूंगा इसके बाद वाली वीडियो में। अभी फ़िलहाल अगर आपने एक से पचास तक के प्रश्नों को नहीं देखा है तो आप उसको भी देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में हमने वीडियो डाल दी है और Lt commission के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है वहाँ पर हमने रख दिया है उसको। तो यहाँ पर हम छप्पन प्रश्न देखें। देखिए, मूल्यांकन आयाम के प्रवर्तक कौन हैं? तो ये हैं देखिए आपका विकल्प नंबर बी ब्लूम। प्रश्न संख्या सत्तावन है, देखिए शिक्षा प्रक्रिया के मुख्य उद्देश्य हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर डी उपरोक्त सभी। अगर हम प्रश्न संख्या अट्ठावन की बात करें तो बालकों के आकलन का आधार क्या होता है? तो इसमें से विकल्प नंबर बी या सी में से एक होना चाहिए था दोस्तों। मुझे लगता है कि इसका जो सही उत्तर होना चाहिए विकल्प नंबर बी होना चाहिए, व्यवहार परिवर्तन। आपके अनुसार इसका उत्तर क्या होना चाहिए वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख किस रचना में मिलता है? तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए वो था विकल्प नंबर डी, क्योंकि जो कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है वो मिलता है महाभारत में। खने खने नैन कौन अनुवर अनुवरई किस कवि की पंक्ति है? तो देखिए ये जो पंक्तियां हैं ये हैं विद्यापति जी की, विकल्प नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। इनमें से अष्टछाप का कवि कौन सा नहीं है? तो वो हैं आपके विकल्प नंबर सी, देखिए नरोत्तम दास। बंगला में सबसे प्रसिद्ध रामायण कौन सी है? तो ये है कृतिवासी रामायण, तो ये कृतिवासी के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, जानकी विजय की रचयिता कौन है? तो 63 का भी दोस्तों एग्जैक्ट उत्तर मालूम नहीं है। अधोलिखित में से कौन सा कवि रीतिबद्ध नहीं है? तो रीतिबद्ध जो कवि नहीं है देखिए यह द्विजदेव, क्योंकि द्विजदेव जो है ये आपके रीति मुक्त कवि हैं। घनानंद किस नर्तकी से बेहद प्यार करते थे? तो बहुत सिंपल था कि ये सुजान से प्रेम करते थे। रीतिकाल भक्तिकाल के लिए दिए की लौ का कज्जल किसने कहा है? तो ये प्रश्न भी दोस्तों मैं आपको आगे वाली वीडियो में बता दूंगा, एग्जैक्ट इसमें श्योर नहीं हूं मैं। कवित रत्नाकर किसकी रचना है? तो ये सेनापति की है। बिहारीलाल का जन्म किस सन में हुआ था? तो ये प्रश्न अपने आप में गलत था। अगर संवत में पूछा होता तो हम सोलह सौ तिरपन कर सकते थे, क्योंकि सोलह सौ तिरपन और सोलह सौ बावन आसपास ही था, पंद्रह सौ पचानवे में इनका जन्म हुआ था। तो इसलिए इस प्रश्न का जो उत्तर है बी अगर किया हो किसी ने तो संवत के आधार पर उसको सही माना जा सकता है, लेकिन सन के आधार पर पूछा गया है तो कोई भी विकल्प इसमें सही नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न है रघुनाथ अलंकार, तो ये भी श्योर नहीं है दोस्तों किसकी रचना है।
नेक्स्ट देखिए, इनमें से कौन सी रचना केशव की नहीं है? तो केशव की जो रचना नहीं है देखिए यह पद्माभरण, तो ये है पद्माकर की, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होना चाहिए। भाषा योग वशिष्ठ के रचयिता कौन है? ये है रामप्रसाद निरंजनी, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या बहत्तर है देखिए, नए जमाने की मुकरी के लेखक, तो ये हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र जी। और हिंदी रंगमंच का जनक किसे माना जाता है? ये भी भारतेंदु हरिश्चंद्र को ही माना जाता है। मैथिली शरण गुप्त, गोपाल शरण सिंह, गया प्रसाद शुक्ल स्नेही किस युग के कवि माने जाते हैं? तो ये हैं आपके द्विवेदी युगीन कवि, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। राष्ट्रीय वीणा तथा त्रिशूल तरंग किसकी रचनाएं हैं? तो ये है गया प्रसाद शुक्ल स्नेही जी की, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न संख्या छिहत्तर है देखिए, वासवदत्ता, युगधारा तथा कुणाल किसकी रचनाएं हैं? तो ये हैं सोहनलाल द्विवेदी जी की, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। जब वेदना के आधार पर स्वानुभूतियों की अभिव्यक्ति होने लगी तो उसे हिंदी में छायावाद के नाम से अभिहित किया गया, यह परिभाषा किसकी है? तो यह परिभाषा दी थी जयशंकर प्रसाद जी ने, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या अठहत्तर है देखिए, नीरजा, यामा, दीपशिखा, सांध्य गीत किसकी रचनाएं हैं? तो ये है महादेवी वर्मा की, विकल्प नंबर डी अठहत्तर का सही उत्तर होगा। 79 प्रश्न है देखिए, छायावाद की बृहत्त्रयी में कौन सा कवि नहीं है? तो ये है दिनकर कवि, ये है राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के कवि, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए, छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है, किसने कहा था? तो ये कहा था डॉक्टर नगेंद्र ने, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या इक्यासी है देखिए, युगधारा, प्यासी पथराई आंखें एवं भस्मांकुर के रचयिता कौन है? तो ये है नागार्जुन जी, ठीक है, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या बयासी है देखिए, 1935 में यूरोप में कहाँ प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना हुई थी? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर ए, पेरिस में, विकल्प नंबर ए इसका सही होगा। प्रगतिवादी काव्य दृष्टि क्या है? तो इसका भी विकल्प नंबर ए सही होना चाहिए, वर्ग चेतना प्रधान। निम्नलिखित में से प्रथम तार सप्तक में कौन सा कवि है? तो ये है अज्ञेय जी, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। डॉक्टर शंभुनाथ सिंह के अनुसार नवगीत परंपरा के सूत्रपात कौन हैं? तो नवगीत परंपरा के जो सूत्रपात हैं दोस्तों, इसका भी एग्जैक्ट नहीं कहा जा सकता कि कौन है। जहाँ तक मेरे अनुसार लग रहा है मुझे कि अज्ञेय इसका सही उत्तर होना चाहिए। अगर आपको लगता है कि कुछ इसका और उत्तर है तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, धर्मवीर भारती और लक्ष्मीकांत वर्मा ने नई कविता की किस पत्रिका का संपादन किया? तो एटी सिक्स है देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी, नए पत्ते। इतिहास पुरुष भारती और स्वर्ग के लेखक कौन हैं? तो ये है आपके देखिए विकल्प नंबर बी, डॉक्टर देवराज। समकालीन कविता की काल सीमा प्राय क्या मानी जाती है? तो समकालीन कविता की जो समय सीमा है वो वैसे उन्नीस सौ छिहत्तर के आसपास के बाद मानी जाती है, तो इनमें से कोई नहीं, या फिर सी आपका सही उत्तर हो सकता है।
ठीक है, नेक्स्ट देखिए, <clears throat> मैथिली गद्य की प्रथम रचना किसे माना जाता है? तो मैथिली गद्य की जो प्रथम रचना मानी जाती है देखिए वो है आपकी विकल्प नंबर सी वर्ण रत्नाकर ज्योतिरीश्वर के द्वारा जो रची गई है। नाटक जारी है कि रचनाकार कौन है? तो ये है लीलाधर जगूड़ी, इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, निबंध बिखरावयुक्त चिंतन है, ये किसका कथन है? तो दोस्तों ये भी श्योर नहीं है, विकल्प नंबर डी मुझे लग रहा है कि इसका सही उत्तर होना चाहिए। रामायण का समय, काशी, मणिकर्णिका आदि भारतेंदु के निबंधों का विषय क्या है? तो यह है इतिहास, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होना चाहिए। अंतस्थल, तरलाग्नि और मरीखाल की हाय निबंध संग्रह के लेखक कौन हैं? तो ये हैं आपके देखिए आचार्य चतुरसेन, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। श्रृंखला की कड़ियां किसकी रचना है? तो ये है महादेवी वर्मा जी की, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। कौन तो फुलवा बीन नहारी के रचयिता कौन हैं? तो इसके जो रचयिता हैं देखिए वो हैं विकल्प नंबर सी विद्यानिवास मिश्र। 96 से देखिए, शिव प्रसाद सितारे हिंद का पहला निबंध कौन सा था? राजा भोज का सपना, विकल्प नंबर बी। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, परीक्षा गुरु उपन्यास कब लिखा गया था? तो ये लिखा गया था अठारह सौ बयासी में, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। अमृत और विष के रचनाकार कौन है? तो ये अमृतलाल नागर जी ही हैं, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। 99 है देखिए, मुझे चांद चाहिए उपन्यास के लेखक कौन है? तो ये हैं सुरेंद्र वर्मा जी, विकल्प नंबर सी सही उत्तर होगा। सौवां प्रश्न है देखिए, मित्रों मरजानी, जिंदगी नामा, डार से बिछुड़ी किसके उपन्यास हैं? तो ये हैं आपके विकल्प नंबर डी देखिए कृष्णा सोबती। प्रश्न संख्या 101 है, प्रसाद जी की प्रकाशित पहली कहानी कौन सी थी? तो ये थी ग्राम, विकल्प नंबर ए सही उत्तर होगा। सचेतन कहानी आंदोलन का प्रवर्तक किसे माना जाता है? तो ये थे महीप सिंह, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। नई कहानी का प्रारंभ किसकी कहानियों से माना जाता है? तो ये जो नई कहानियों का प्रारंभ माना जाता है देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर बी निर्मल वर्मा। तो उनकी जो परिंदे कहानी है 1960 में लिखी गई थी, वहीं से नई कहानी का प्रवर्तन माना जाता है। रैन बसेरा अतिथि देवो भव किसके कथा संग्रह हैं? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी अब्दुल बिस्मिल्लाह। किस विद्वान की मान्यता है कि नाटक का उदय मृत वीरों की पूजा से हुआ है? तो ये वाले प्रश्न का उत्तर भी एग्जैक्ट मालूम नहीं है दोस्तों, मैं आगे आगे आने वाली वीडियो में आपको इसका उत्तर बता दूंगा। नेक्स्ट देखिए, प्रसादोत्तर नाटकों में निम्न में से कौन सा नहीं है? तो प्रसादोत्तर नाटककारों में जो नहीं है देखिए वो है आपके उपेंद्र नाथ अश्क, ये आपके प्रसाद युगीन हैं। और जो आपके विष्णु प्रभाकर हैं देखिए ये आपके, इन्होंने हालांकि प्रसाद युग में भी रचनाएं रची हैं और प्रसादोत्तर में भी इन्होंने रचनाएं, अधिकतर रचनाएं इनकी उसके बाद ही रची गई हैं। और रामकुमार वर्मा भी प्रसादोत्तर नाटककारों में हैं। तो उपेंद्र नाथ अश्क इसका सही उत्तर है। लोंजाइनस द्वारा प्रतिपादित काव्य सिद्धांत कौन सा है? तो यह है औदात्य।
विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, सशूर और शुकोलवस्की रोमन यकूबसन किस साहित्य धारा से जुड़े थे? तो ये जो जुड़े थे दोस्तों, मुझे लगता है इसका सही उत्तर जो है रूपवाद या फिर कुछ और होना चाहिए, पर एग्जैक्ट मैं इसमें श्योर नहीं हूँ कि ये किसके अंतर्गत आएंगे, ये भी मैं आपको कंफर्म करके बता दूंगा। नेक्स्ट देखिए, आर्स पोइटिका किस रचना शैली में रचित है? तो ये पत्रात्मक शैली में लिखा गया था, तो यहाँ पर गद्य होना चाहिए इसका सही उत्तर, ठीक है, क्योंकि ये पत्र के रूप में लिखी गई थी हॉरेस के द्वारा, ठीक है। मछली पानी में रहती है, इस वाक्य में किस कारक का चिन्ह है? तो मैं देखिए, मैं को अंडरलाइन किया गया है, तो ये है आपका अधिकरण, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होना चाहिए। जिसका किस सर्वनामिक का यौगिक रूप है? तो ये आपका विकल्प नंबर सी, जो धातु में ना जोड़ने से क्या बनता है? तो देखिए धातु में जो अगर ना जोड़ेंगे तो वो बनती है आपकी क्रिया। तो यहाँ पर अलग अलग क्रियाएं दी है, यौगिक या सामान्य, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो विकल्प नंबर बी होगा, सामान्य क्रिया। व्योम का समानार्थी होता है आपका अंबर, आसमान। ओजस्वी का विलोमार्थी शब्द कौन सा है? ओजस्वी का होगा आपका निस्तेज, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। आंधी के आम मुहावरे का अर्थ क्या है? तो देखिए एक सौ पंद्रहवें प्रश्न का जो सही उत्तर होना चाहिए वो होना चाहिए था विकल्प नंबर सी, सस्ती वस्तु। मुंह पर रख देना मुहावरे का अर्थ क्या है? एक सौ सोलहवां प्रश्न है देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर बी, सामने कह देना। प्रश्न संख्या एक सौ सत्रह है देखिए, होंठ चाटना का अर्थ क्या है? तो इसका मतलब हुआ कि किसी खाद्य पदार्थ का मजा लेना, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या अठारह है देखिए, चूहा का पर्यायवाची क्या है? तो देखिए चूहे का जो पर्यायवाची होता है ये होता है आपका मूषक, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होना चाहिए था। स्मरण का विलोमार्थी शब्द होता है आपका विस्मरण, विकल्प नंबर बी सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या एक सौ बीस से देखिए, अतिक्रमण में उपसर्ग कौन सा है? तो ये है अति, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। भावों, विचारों और संवेदनाओं के आदान प्रदान का नाम क्या है? तो वैसे तो ये भाषा है, तो यहाँ पर इसका जो सही उत्तर होना चाहिए वो मुझे लगता है कि संप्रेषण बिल्कुल सही उत्तर होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, film, video, internet, TV, radio संप्रेषण के कैसे रूप हैं? तो ये हैं आपके जनसंचार माध्यम। वाचन कितने प्रकार का होता है? तो वाचन जो होते हैं देखिए आपके दो प्रकार के, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। पत्रकारिता का मूल उद्देश्य अधोलिखित में कौन सा है? तो पत्रकारिता का जो उद्देश्य है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा करना, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर है। इंग्लैंड की संसद ने प्रेस स्वतंत्रता किस सन में स्वीकार किया था? तो दोस्तों इसका जो श्योर नहीं है कि कब ये हुआ था। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या एक सौ छब्बीस से लेकर के तीस तक। तो एक सौ छब्बीसवां प्रश्न है देखिए, अप्रूवल, अप्रूवल का मतलब वैसे तो अनुमोदन होता है, यहाँ पर जो इसका सही उत्तर होना चाहिए विकल्प, विकल्प नंबर सी अनुमति, ठीक है। डेफर्ड बाय इसका जो सही अर्थ होगा देखिए एक सौ सत्ताईसवें का ये होगा आपका विकल्प नंबर ए अस्थगित वेतन, ठीक है।
नेक्स्ट है देखिए एक सौ अट्ठाईस एक्टिंग, तो एक्टिंग का मतलब होता है आपका कार्यकारी। ठीक है, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। एक सौ उनतीसवां प्रश्न है देखिए स्पेशल मैसेंजर, तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी विशेष दूत। फिर है सैंक्शन, एक सौ तीसवां प्रश्न देखिए, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर बी मंजूरी। कौन सा छंद दोहा और रोला छंदों को मिलाकर बनता है? तो ये आपका देखिए 131 का ए कुंडलियाँ। ठीक है दोस्तों, तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों। आगे आने वाले लेक्चर में हम जितने भी प्रश्न बचे हैं उनको कवर करेंगे और आप बने रहिए Hindi Sahitya warta चैनल के साथ। जहां पर आपको लगता है कि किसी प्रश्न का उत्तर मुझसे गलत बताया गया है तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। जल्द मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।